हेलो बच्चों, जब मोस्ट इंपॉर्टेंट CASE STUDIES की बात होती है और अगर उसमें कंपनीज एक्ट की केस स्टडी ना आए तो वो बात फिर पूरी नहीं होती। तो कंपनीज एक्ट का जो कॉर्पोरेट व्हील है, lifting up the corporate wheel की पाँच सबसे इंपॉर्टेंट CASE STUDIES आपके सामने लेके आया हूँ। चलिए डिस्कस करते हैं। जो पहली केस स्टडी है वो है एलियन एनिमी की। सर केस लॉ क्या है? Daimler company versus Continental tyre rubber company. Basically बात क्या था कि कॉन्टिनेंटल टायर एक जर्मन कंपनी है और ये जो डायलेमर है वो इंग्लैंड में रजिस्टर्ड एक कंपनी है। वो जर्मन में रजिस्टर्ड है, वो इंग्लैंड में रजिस्टर्ड है। जर्मन वाली कंपनी इसको टायर बेचती है, ठीक है, और ये इनके बीच का ट्रांजैक्शन होता है। कोई प्रॉब्लम नहीं है, आराम से ट्रांजैक्शन चल रहा है। ये जो इंग्लैंड की कंपनी है डायलेमर, इसके जो मेजॉरिटी शेयर होल्डर हैं वो सब जर्मन हैं, ठीक है, और इनफैक्ट इसके जो सारे डायरेक्टर्स हैं वो भी सब जर्मन हैं। मतलब इस नाम की इंग्लैंड कंपनी का जो एक्चुअल कंट्रोल है वो जर्मन सिटीजन्स के हाथ में है। इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि कंपनी और चलाने वाले लोगों के बीच में होती है सेपरेट लीगल एंटिटी, तो यहाँ पर भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सर बात क्या हुई? अब हुआ क्या, जब वर्ल्ड वॉर का टाइम आया, जब इनके दोनों कंट्रीज के बीच में वर्ल्ड वॉर हुई, तो ये दोनों लोग आपस में एक दूसरे के अगेंस्ट थे। तो उस टाइम पर कॉन्टिनेंटल टायर ने एक केस फाइल किया डायलेमर के ऊपर इंग्लैंड के कोर्ट में। कुछ डेट बाकी थी, एक उधारी बाकी थी, उसको रिकवर करने के लिए। तो कोर्ट ने जब इन्वेस्टिगेट किया कि एक्चुअली क्या ये उधारी बाकी है, क्या कोई पेमेंट नेसेसरी है, तो कोर्ट ने ना डायलेमर के अंदर झांक के देखा कि एक्चुअली में डायलेमर में चल क्या रहा है। जब कोर्ट ने डायलेमर के अंदर झांका तो कोर्ट को क्या पता चला कि भैया डायलेमर कंपनी तो सिर्फ नाम की इंग्लैंड कंपनी है, एक्चुअली में तो सारा का सारा कंट्रोल जर्मन के हाथ में है। और क्योंकि उस टाइम पर वॉर थी और वॉर में हम लोग ने सीखा है in the case of war आप अपनी एलियन एनिमी के साथ डीलिंग नहीं कर सकते। तो ये बात देखते हुए, इस बात को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने कॉर्पोरेट व्हील को लिफ्ट किया और डायलेमर कंपनी को ये रिकॉर्ड, ये बोल दिया कि आप एक एनिमी नेचर की कंपनी हो और इसलिए फॉर the time being आपके सारे मतलब ट्रांजैक्शंस होल्ड पर डाल दिए जाएँगे। There will be no transaction between Continental Daimler. क्यों? क्योंकि डायलेमर के अंदर के जितने लोग हैं वो सब जर्मन हैं। यहाँ पर आपने देखा कॉर्पोरेट व्हील को लिफ्ट किया गया और जो पीछे लोग बैठे हैं उनकी आइडेंटिटी की वजह से कंपनी को होल्ड पर डाल दिया गया। ये आपकी पहली केस लॉ है। दूसरा है सर प्रोटेक्शन ऑफ रेवेन्यू के लिए Dinshaw Mackenzie Petit versus commissioner of income tax. इसमें जो डिनशॉ मैकेंजी पटीट थे भैया, ये ना, अ, बहुत ही वेल्दी आदमी थे। इनफैक्ट इंडिया की जो फर्स्ट मिल थी वो भी इनकी लगाई हुई थी। ये टाटा अंबानी की कैटेगरी में आते थे, वेरी रिच पर्सनालिटी।
इनकी कुछ कंपनियों में इन्वेस्टमेंट थी जहां से इनको डिविडेंड और इंटरेस्ट इनकम भारी दाम में होती थी, भारी इनकम होती थी। अब इनको ना इस इनकम पर टैक्स नहीं देना था, तो फिर इन्होंने क्या किया, इन्होंने चार नकली कंपनियां पेपर पर रजिस्टर कराई, चार नकली प्राइवेट कंपनी। ये जो डिविडेंड और इंटरेस्ट इनकम इनको हो रही थी वो इन्होंने इन चारों कंपनियों में शेयर्स खरीदने के लिए यूज़ की और वही पैसे को इन्होंने इन कंपनी से लोन की तरह ले लिया। तो अब हर ईयर जब इनके पीएनएल में यहाँ पर डिविडेंड और इंटरेस्ट इनकम क्रेडिट होती जो इनकी इन्वेस्टमेंट से आई थी, ठीक है, साथ में ये इंटरेस्ट ऑन लोन को डेबिट कर देते, जो इन कंपनियों को ये सिर्फ किताबों के रूप में पेमेंट कर रहे थे जर्नल एंट्री के माध्यम से। तो इनका जो नेट प्रॉफिट होता वो कम हो जाता, तो उस पर जो टैक्स निकलता वो भी कम हो जाता। ऐसे करते करते इन्होंने बहुत साल टैक्स को इवेड किया। फिर जब कहीं से ये न्यूज़ पता चली कि ये चारों कंपनियों का नेचर क्या है, ठीक है, तो कोर्ट ने इसमें इन्वेस्टिगेट किया, तो उनको पता चला कि ये चारों कंपनियां सिर्फ पेपर पर बनी है, एक्चुअली में कंपनी के ना तो कोई एसेट है ना तो कोई लाइबिलिटी है। जो पैसा दिनशॉ भैया इनके शेयर खरीदने में लगाते थे वो पैसा ये इनसे विड्रॉ कर लेते थे एज लोन। तो बेसिकली ये चारों कंपनियां यूज़ की जा रही थी टैक्स की चोरी करने के लिए। तो कोर्ट ने इन चारों कंपनियों को शैम कंपनी रिकॉर्ड किया, कॉर्पोरेट व्हील लिफ्ट किया, बोला कंपनी और दिनशॉ एक ही पर्सनालिटी है, ये सिर्फ टैक्स की चोरी के लिए काम कर रहे थे, और उनके ऊपर वापस सारी पेनल्टी टैक्स के साथ इंप्लीमेंट की। यह आपका दूसरा केस है lifting up the corporate veil का। <clears throat> यहाँ पर देखो मैंने प्रॉपरली करके भी दिखाया है। पहले यहाँ पर डिविडेंड और इंटरेस्ट इनकम होती थी सिर्फ, तो नेट प्रॉफिट हाई होता था। अब जब इन्होंने ये पैसा लोन की तरह निकाल लिया तो बार बार उस लोन पर इंटरेस्ट ये पीएनएल में डेबिट करने लगे। डिविडेंड और इंटरेस्ट का अमाउंट तो सेम ही रहता था जो इनको बाहर से मिलता था, लेकिन लोन का अमाउंट धीरे धीरे क्लाइंब करता जाता था। एक ऐसा लेवल आ गया था जहां पर इनका नेट प्रॉफिट जीरो हो गया था और टैक्स भी उस पर जीरो हो गया था। So he was doing very good fraud, ठीक है। अच्छा सर, अब आया सर एसोसिएटेड रबर इंडस्ट्री। ये क्या था सर? एक कंपनी थी ए लिमिटेड, इसका एक दूसरी कंपनी में इन्वेस्टमेंट था बी लिमिटेड में, कुछ साढ़े चार लाख रुपए का। तो यहाँ से ना इसको डिविडेंड इनकम होती थी। अब पहले मैं आपको एक चीज़ समझा देता हूँ। इंडिया में एक एक्ट है जिसका नाम है payment of bonus act. As per this act, as per the payment of bonus act, एक कंडीशन ये है कि जब भी, ठीक है, बोनस डिक्लेयर होगा, जब भी बोनस डिक्लेयर होता है, मैं जब भी कंपनी को प्रॉफिट होता है तो उनको बोनस देना पड़ता है अपने वर्कर को, मिनिमम बीइंग 8.33% टोटल में, ठीक है, उनको बोनस चुकाना पड़ता है। तो बी लिमिटेड को ए लिमिटेड को ये जब डिविडेंड मिलता तो ए लिमिटेड अपने पीएनएल में लिखता ये डिविडेंड क्रेडिट करता और सामने एक्सपेंडिचर लिखता और प्रॉफिट आ जाता, तो प्रॉफिट आ जाता तो वर्कर बोनस मांगते। अब इस बोनस को ना देना पड़े इसलिए ए लिमिटेड ने क्या किया, एक नई कंपनी खोली सी लिमिटेड, और जर्नल एंट्री के माध्यम से जो बी लिमिटेड की इन्वेस्टमेंट थी वो सी में ट्रांसफर कर दी, ठीक है। तो अब क्या हुआ, जब जब बी लिमिटेड डिविडेंड डिक्लेयर करती तो वो सी लिमिटेड की किताब में आता, ए की किताब में आता ही नहीं। तो ए का हो गया नेट लॉस, लॉस हो गया तो बोनस देने की ज़रूरत नहीं। तो फिर लेबर यूनियन ने ना कुछ साल ये देखा, फिर उन्होंने कंप्लेन कर दी, ठीक है। जब उन्होंने कंप्लेन की, जब इसको इन्वेस्टिगेट किया गया तो पता चला कि सी लिमिटेड तो एक शैम कंपनी है, बेसिकली उसको बोनस को ना पेमेंट करना पड़े इसलिए क्रिएट किया गया था, and it was a sham company. अब आप बोलोगे जनरल एंट्री से कैसे ट्रांसफर किया वो भी बता दो। ए अपनी बुक में इन्वेस्टमेंट को हटाना है, ठीक है, तो उसको क्रेडिट किया, उसने लिखा to investment in B's account, ठीक है, investment in shares of B, और उसको सी को ये इन्वेस्टमेंट देनी थी तो सी को उसने डेबिट किया। सी लिमिटेड ने अपनी किताब में क्या किया, उसको इन्वेस्टमेंट मिली, एसेट है, तो उसने एसेट को डेबिट किया, और क्योंकि उसको ए को पैसा देना है तो उसने एक नकली नकली ए को क्रेडिटर बना के बुक्स में खड़ा कर दिया, ठीक है। तो ऐसे ही कोर्ट ने जब इसको इन्वेस्टिगेट किया तो उनको पता चल गया ये शैम कंपनी है, तो उन्होंने सी लिमिटेड को बंद करवाया और ए लिमिटेड को बोनस विद पेनल्टी वर्कर्स को पेमेंट करवाया। ओके, देखो यहाँ पे पूरा मैंने डिस्क्रिप्शन दिया है प्रॉपर, ठीक है। फिर आया sir merchandise transport limited versus British transport commission. अब यहाँ पर क्या हुआ सर, एक कंपनी थी मर्चेंडाइज ट्रांसपोर्ट लिमिटेड, उसको ना लाइसेंस चाहिए था, ठीक है, इंग्लैंड में ऑपरेट करने के लिए। तो उसने क्या किया, एक सब्सिडरी कंपनी खोली और उस सब्सिडरी कंपनी के नाम पर लाइसेंस के लिए अप्लाई किया। लाइसेंस सक्सेसफुली ग्रांट हो गया। अब इसने क्या किया, लाइसेंस किसी और का और उसमें अपनी गाड़ियां चला के ट्रेड लाइसेंस उसको यूज़ करके धंधा कर रहा था। It is as good as कि आपने अपने पापा का लाइसेंस लेके आप गाड़ी चला रहे हो, पुलिस वाला पकड़ेगा तो केस होगा। तो ऐसे ही जब एम टी एन एल पकड़ाई तो एम टी एल को बोला गया कि ये तो आपकी सब्सिडरी कंपनी तो शैम कंपनी है, वो तो कोई काम करती नहीं, आप तो उसका लाइसेंस मिसयूटिलाइज कर रहे हो, आप बेसिकली कंपनी को एज एन एजेंट यूज़ कर रहे हो, जो कि गलत है। और इसीलिए इन दोनों की पर्सनालिटी को सेम माना गया और सब्सिडरी कंपनी को बंद करके लाइसेंस को कैंसिल कर दिया गया। Last case, Guildford motor versus mister Horne. Guildford Motors एक कंपनी है जिसमें मिस्टर हॉर्न काम करते थे, ये उस कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर थे। जब ये एम्प्लॉयमेंट में थे तो इन्होंने एक कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था, जिस कॉन्ट्रैक्ट में लिखा था कि अगर इनको कल को कंपनी से निकाल दिया गया तो ये कंपनी के एग्जिस्टिंग मेंबर्स को सॉलिसिट नहीं करेंगे, मतलब उनको इन्फ्लुएंस नहीं करेंगे कि हमारे पास आ जाओ, हमारे पास आ जाओ, नहीं करेंगे। मिस्टर हॉर्न को जब कंपनी से निकाला गया तो उन्होंने एक नई कंपनी खोली, हॉर्न कंपनी लिमिटेड, और इन्होंने ना एक न्यूज़लेटर भेजा, नोटिस भेजी सारे के सारे क्लाइंट को हॉर्न लिमिटेड, मतलब गिलफ्रेड मोटर के, उनको इनवाइट किया कि आप गिलफ्रेड मोटर छोड़ो, हॉर्न लिमिटेड आ जाओ। तो सारे कस्टमर्स को ये लगा कि शायद गिलफ्रेड मोटर की नई ब्रांच है, वो लोग वैसे भी मिस्टर हॉर्न को जानते थे, एमडी था वो, ठीक है, तो वो लोग सब उधर चले गए। जब गिलफ्रेड मोटर को इसके बारे में पता चला तो वो लोग कोर्ट गए।
तो कोर्ट में जाके उन्होंने बोला देखिए गिलफर्ड मोटर में मिस्टर हॉर्न ऐसा काम कर रहे हैं, तो इसमें दो प्रॉब्लम है, एक तो मिस्टर हॉर्न ने अग्रीमेंट ब्रीच किया है, दूसरी बात ये सॉलिसिट कर रहे हैं हमारे क्लाइंट को। जब कोर्ट ने मिस्टर हॉर्न को बोला आप अपना अपॉर्चुनिटी ऑफ बीइंग हर्ड दी, आप बताओ, तो मिस्टर हॉर्न ने एक बहुत ही मजाकिया बात बोली। इन्होंने बोला मैं थोड़ी ना नोटिस भेज रहा हूँ, अगर आप नीचे देखो तो उसके लिखा है हॉर्न लिमिटेड, तो मैं थोड़ी ना भेज रहा, कंपनी नोटिस भेज रही है। कोर्ट ने बोला आपने सेपरेट लीगल एंटिटी का बहुत ही गंदा इस्तेमाल किया, नंगा नाच किया आपने सेपरेट लीगल एंटिटी का, और इसलिए ये सेपरेट लीगल एंटिटी काटी जाएगी, आपका कॉर्पोरेट व्हील लिफ्ट किया जाएगा and you will be personally held responsible mister Horn, और उनको पीनलाइज किया गया। तो ये थे सर आपके पांच मोस्ट इंपॉर्टेंट केस स्टडीज जो कॉर्पोरेट व्हील के एक्सेप्शन है, lifting up the corporate wheel. पसंद आया तो कमेंट ज़रूर कर देना। बज रहा है सुबह का चार बज के पैंतीस मिनट जब मैं इसे रिकॉर्ड कर रहा हूँ, पूरी रात नहीं सोया आपके लिए। लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर देना। इंडिया में इससे ज़्यादा मेहनत आपके लिए कोई नहीं करता, ठीक है। बस प्यार अपना बनाए रखना, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और कमेंट ज़रूर करना पसंद आया तो। Thank you so much for watching, bye bye, see you, tata.